राजा राम मोहन राय की परंपरा को Congress ने आगे बढ़ाया।
प्रोफेसर के जी सुरेश आपका जवाब देंगे। आपने संघ पर सवाल उठाए, संघ पर सवाल उठाए, प्रोफेसर सुरेश आप ही बोलिए,
भारतीय जन
देखिए
बताइए क्यों दलित को आज तक आप संघ प्रमुख नहीं बनाया?
देखिए, संघ प्रमुख बनाने का एक अलग सिस्टम होता है, वो कोई आप भी जानते हैं कि हर संगठन, वैसे पूछा जाए तो भाई चर्च में जो है पोप हमेशा गोरा ही क्यों होता है, तो ये वैसा सवाल है। तो क्या ये गवर्नेंस से रिलेटेड है?
ये पोप से क्या लेना देना है यार, आप बताओ ना।
संघ का संघ का संघ का अध्यक्ष स, नहीं नहीं, संघ का जो अध्यक्ष है वो उनके बनने से, किसी दलित के बनने से वो क्या सीधे नीति पर फर्क पड़ेगा क्या? आज प्रतिनिधित्व कितना है ये देखना जरूरी है। आज आ, आज पिछवा पिछड़े वर्गों को कितना प्रतिनिधित्व मिल रहा है, अनुसूचित जाति जनजातियों को कितना प्रतिनिधित्व मिल रहा है, सबसे ज्यादा ओबीसी एमपी किस पार्टी से है, सबसे ज्यादा जो है एससी एसटी विधायक किस पार्टी से, शेड्यूल्ड ट्राइब के जनजाति के जो है पहली बार राष्ट्रपति किसको मनोनीत किया गया।
अरे भाई क्यों नहीं बनाया ये बताइए ना जाति समाज में सर। सर हमें हमें मुद्दे की बात बताइए। मानक भाई ये देख लो, आप समझ लेना बात को।
मेरे ख्याल से ये ज्यादा महत्वपूर्ण सवाल है। इसके बदौलत की कौन से आ, कोई राजनीतिक संगठन नहीं है संघ, इस बात को हमें समझने की जरूरत है, वह एक सांस्कृतिक संगठन है। दूसरा, वहां समरसता की समर समरसता की समरसता की बात देखिए, मैं शांति से आपको सुन रहा था, आप भी सुन लीजिए, है ना।
तो राजनीतिक संगठन नहीं तो सिर्फ ब्राह्मणवाद करेगा, सिर्फ ब्राह्मणवाद।
तो समरसता की बात ही आज भी कही है, आज भी कहीं उन्होंने बिल्कुल स्पष्ट कर दिया था कि हमें कोई किसी को डराना नहीं है।
सर नहीं नहीं तो गलत बात मत करिए ना, हिंदुस्तान के समाज को हिंदुस्तान की तरीके से देखिए सर।
और आप ये सोच रहे हैं कि हजार वर्षों से जो समस्याएं चलती आ रही है वो निन्यानवे वर्ष में समाप्त हो जाएगा, तो ऐसा नहीं है। लगातार कार्य चल रहा है, सेवा बस्तियां जितनी आज चल रही है, जितना वनवासी कल्याण आश्रम चल रहा है, आप जाके अरुणाचल प्रदेश में देखिए जितना विवेकानंद विद्यालय है, उन्होंने किस तरीके से जो है जनजातियों को जो है राष्ट्रीय मुख्य धारा में जोड़ने का प्रयास किया।
क्या वाकई हिंदू समाज को इतना खतरा है क्या प्रोफेसर सुरेश?
तो ये तो किस चीज से
क्या हिंदू खतरे में है क्या? जो आप बार बार
नहीं, खतरे की बात तो कहीं किया ही नहीं है, सिर्फ इतना ही जरूर है। आज भी अगर आप वक्तव्य देखेंगे तो उन्होंने कहा है कि मैं अवगत करा रहा हूं, मैं भयभीत नहीं करा रहा हूं कि इस तरह के आपने देखा, आपने आपने तो बांग्लादेश में मानक आपने देखा, जब वो सड़क पर उतर आए तब जाके उन पे हमले कम हुए।
पर बातें तो देखिए, नहीं नहीं, लेकिन हाँ, हाँ,
तो उन्होंने सिर्फ इंगित कराया कि किस तरीके से आज भी गणेशोत्सव पर पत्थरबाजी हो रही है। तो उन्होंने कहा कि देखिए अगर आप संगठित होंगे, उन्होंने ये नहीं कहा कि आप पलट के मारिए, ये बात उन्होंने नहीं कही।
हाँ, एकजुट रहिए, हाँ,
उन्होंने कहा कि आप आप एकजुट रहिए। और आप उसका देख रहे हैं कि एकजुट न होने की वजह से अभी चलिए हम राजनीतिक पटल पर जबकि आ, हम चर्चा नहीं है, लेकिन आप मध्य प्रदेश में, छत्तीसगढ़ में, हरियाणा में जो नतीजे देख रहे हैं वो कहीं ना कहीं ये सिर्फ एकता की एक बात से नहीं होता है, जहां के एक एक जो स्टेक होल्डर है उसको महसूस हुआ है कि कहीं ना कहीं जो है मुझे इसका लाभ मिल रहा है। ऐसे ही नहीं तो मैं ये कहूं कि क्या क्या मतदाता जो है उसको विकास का लाभ मिल रहा है।
किस चीज का लाभ, किस चीज का लाभ?
अन्यथा वो क्या भारत का मतदाता इतना मूर्ख है कि वो सिर्फ एक एकजुटता के एक नारे पर जो है जाकर वोट करेगा आज आजादी के इतने वर्षों बाद? मुझे लगता है कि उसको लगता है कि उसको भी आज पूछा जा रहा है, उसको सिर्फ खोखले नारों पर नहीं चल रहा है, उसको एक जाति को अकेले बढ़ाकर उनका कंसोलिडेशन करके दूसरों से भेदभाव नहीं किया जा रहा है।
क्या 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 मतलब?
ये उनको स्पष्ट दिखाई दे रहा है कि आज जो है सबकी बात हो रही है।
आप आप क्या देखिए, आप कहते हैं कि हिंदू खतरे में है, बिल्कुल आप यही कहते हैं ना कि एकजुट बटोगे तो कटोगे, योगी जी ने भी कहा अगर एकजुट नहीं रहोगे तो अत्याचार होगा। बिल्कुल वही आरोप, बिल्कुल वही आरोप जो आप विपक्ष पर लगाते हैं।
नहीं, ये हुआ नहीं है क्या? आ, आप ये बताइए ना, 1947 में 1947 में ये देश तीन टुकड़ों टुकड़ों में हुए या नहीं हुए, आप ये बताइए ना।
नहीं नहीं, मैं ये कह मैं ये कह रहा हूं, बट प्रोफेसर
1905 में जब बंगाल का विभाजन होता है, नहीं नहीं, बंगाल का विभाजन वही तो बंगाल का विभाजन जब होता है, नहीं जाति के आधार पर नहीं हो रहा है।
वो तो धर्म के आधार पर हुआ, पर इस बार तो आप जाति के आधार पर कह रहे हैं भाई, आप यही तो ना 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 ना, एक सेकेंड, नहीं नहीं, एक
आप आपने कहां देखा? नहीं नहीं, मानक जी, मानक जी प्लीज, कभी भी संघ ने यह नहीं कहा, अगर आप अध्ययन अगर आप करेंगे, संघ ने यह कहा है कि जो यहां के मुस्लिम समुदाय के लोग हैं या ईसाई समुदाय के, उनके भी जो मूल है वो हिंदू हैं। उन्होंने कभी ये नहीं देखा। तो वो मुस्लिम हिंदू हो सकता है, वो जो है ईसाई हिंदू हो सकता है, लेकिन उसके जो भी एंसेस्टर हैं, उसके जो भी जो मूल में जो रहे हैं वो हिंदू रहे हैं।
अब प्रोफेसर साहब देखिए, अब अब देखिए ना, नहीं मैं संघ प्रमुख मैं संघ प्रमुख को ही कोट कर रहा हूं।
तो इसी की बात कही है, कभी भी ये नहीं कहा है कि जी बताइए ना, बताइए ना।
उन्होंने कहा हमने अपने संतों को, देवों को, सबको बांट लिया।
हम्म,
वाल्मीकि जी ने रामायण पूरे हिंदू समाज के लिए लिखी थी।
बिल्कुल
हम सबकी जयंती इन दोनों की, भगवान वाल्मीकि की, रविदास की मिलकर क्यों नहीं मना सकते?
बिल्कुल।
मंदिर, शमशान, पानी हर किसी लिए खुले होने चाहिए।
तो ये बात नहीं होनी चाहिए क्या? ये नहीं होनी चाहिए बात।
नहीं होना चाहिए, होना चाहिए, लेकिन जातियों के आधार पर आप हिंदू समाज को एकजुट करने की जो बात कर रहे हैं कि हिंदू एकजुट रहे, हाँ,
हाँ, तो तो जब हिंदू संगठन है तो हिंदू की ही बात करेंगे ना साहब। संघ ने तो कभी दावा नहीं किया कि हम हिंदू, मुस्लिम, ईसाई, उसका हम उस टाइप का संगठन है। उन्होंने हमेशा पहले से ही कहा है कि ये तो पूरे भारतवर्ष का है, भारतीय मूल के लोगों का सबका संगठन है ये। तो जिसने भी, क्या मुस्लिम नहीं है क्या उसमें, दलित नहीं है क्या? आपके राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ में सिख संगत भी है, सुनिए, सिख संगत भी है, और उसमें जो है मुस्लिम मुस्लिम संगठन भी है, है ना, राष्ट्रीय मुस्लिम राष्ट्रीय मंच भी है।
okay. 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 ओके, ऑल राइट. किशोर जी कुछ कहना चाह रहे हैं?